छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने प्रदेश में विद्युत वितरण कंपनी की ओर से की जा रही 3000 लाइनमैन की भर्ती के विज्ञापन को निरस्त कर दिया है। हाईकोर्ट के जस्टिस पी सैम कोशी ने माना है कि उम्मीदवारों को बोनस अंक देने में भेदभाव किया जा रहा है, इसलिए उन्होंने विज्ञापन को निरस्त कर नए सिरे से भर्ती प्रक्रिया शुरू करने का आदेश दिया है। इस आदेश के बाद अब विद्युत वितरण कंपनी को फिर से भर्ती के लिए विज्ञापन जारी करना होगा। हाईकोर्ट ने यह फैसला इस संबंध में दायर याचिका की सुनवाई करते हुए सुनाया है। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ राज्य पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी ने लाइनमैन के 3000 पदों पर सीधी भर्ती के लिए 12 अगस्त को विज्ञापन जारी किया था। इसमें करीब एक लाख छत्तीस हजार बेरोजगार युवाओं ने आवेदन किया था। चयन का आधार दसवीं की बोर्ड परीक्षा में प्राप्त अंक और पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में कार्य अनुभव के बोनस अंक को बनाया गया था। भर्ती मेरिट लिस्ट के आधार पर की जानी थी। रायपुर के याचिकाकर्ता बेखराम साहू ने भर्ती प्रक्रिया को चुनौती देते हुए हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की थी, जिसमें उन्होंने आरोप लगाया कि विद्युत वितरण कंपनी ने भर्ती में संविदा कर्मियों को प्राथमिकता देने के साथ ही उनकी नियुक्ति की तैयारी कर ली है। इसी हिसाब से अनुभव अंक वाले को प्राथमिकता दी जा रही है, जो संवैधानिक नहीं है। याचिकाकर्ता ने भर्ती प्रक्रिया को निरस्त करने की मांग की थी।